नमस्कार मैं शिवानी भिहारी नीज में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हरी मिर्च खाने के फाइदों के बारे में स्वाद में तीखा होने के बापजूद भी हरी मिर्च को देखकर शायद ही किसी के मुँँ में पानी नहीं आता होगा किचन में मौजूद हरी मिर्च ना सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाती है साथ ही इसके कई स्वास्त लाव भी है सुनकर आश्यर यह हुआ होगा कि मिर्च के भी फायदे हो सकते हैं तो मैं आपको बता दू कि हरी मिर्च कई तरह के पुशक्तत्तु जैसे विटामिन A, B6, C, आइडन, कॉपर, पोटेशियम, प्रोटीन और कार्वोहाइडरेट से भरपूर होती है यही नहीं इसमें बीटा केराटीन, क्रिप्टोक, सान्थीन, लूटेन, जंक्ष्थीन, आदी, स्वास्त वर्धक, जीजे मौजूद हैं कमजोर इम्म्यूनिटी के कारण सर्दी, जुकाम, एलर्जी या शारी कमजोरी की समस्या हो सकती है ऐसे में हरी मिर्च का उप्योग, इम्म्यूनिटी सिस्टम को सुधारने में फायदे मंद हो सकता है हरी मिर्च में विटामिर A, विटामिन C, आयरन, पोटेशियम और माइगनेशियम जैसे पोशक्तत तो पाया जाते हैं जिसकी वज़ा से हडी मिर्च में पाया जाने वाले ये पोशक्तत इम्म्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने में फायदे मन्ध होते हैं। हिर्दे को स्वस्त रखने के लिए हडी मिर्च का उपयोग किया जा सकता है। मिर्च में कैपसाइसीन नामक कमपाउंट पाया जाता है जो मिर्च को तीखा और स्वास्त बर्धक बनाता है यह कमपाउंट हिर्दय रोगों की समस्या को दूर करने और हिर्दय को सुरक्षा परदान करने में फायदे मंद होता है रक्त में ग्लुकोज का अस्तर बढ़ने पर डायविटीज की समस्या हो सकती है इस समस्या को दूर करने के लिए हरी मिर्च फायदे मंद हो सकता है हरी मिर्च में कैपसाइसीन नामक कमपाउंट होता है जैसा कि उपर मैंने बताया है कैपसाइसीन नामक कमपाउंट में एंटी डायविटिक गुन पाया जाता है यह गुन मधुमे को कम करने में मददकार होता है हाड़िमर्च इंटी औक्सिडेंट गुनों से भरपूर होता है इंटी औक्सिडेंट का प्रभाव ऑक्सिकरन को रोक सकता है ऑक्सिकरन एक रासायनिक प्रिया जो फ्री रेडिकल्स का उस्पादन करती है जिससे कोशिकाओं को नुकसान पहुचता है इसके अलावा यह गुन ऑक्सिडेटीव स्ट्रेस को भी दूर करने में मददकार होता है जो पुरानी बिमारियों जैसे अस्थमा मधुमे और अलजाइमर के बढ़ने का कारण बनते ह पाचन किडिया को सुचारयो रूप से चलाने में भी हरी मर्च अहम भूमिका निभा सकता है यह ग्यस्ट्रो इंटेस्ट्राइनल विकार्ड पर पॉजिटिवब इफेक्ट दिखा सकता है क्यूंकि गेस्ट्रो इंटेस्ट्राइनल विकारों में अपच के लक्षन दस द कभज जैसी समस्यां शामिल हैं जो बिगड़े हुए पाचन तंत्र का परिनाम होती है मिर्च में केपसाइसीन कंपाउंट पाया जाता है केपसाइसीन गेस्ट्रो इंटेस्ट राइनल की समस्या को दूर करने में मददकार होता है मोटापे के कारण स्वास्तंबंधी कई समस काrånावा दिलाने में मददकार हो सकता है है केपसाइशीन में एंटी ऑzensिति गुन होता है यह गुन मोचापे को दूर करने के साथ ही वजन को नियंतरित करने में यह क्यात करता है यहां भी हरी मिर्च में मौजूद केपसाइसीन आहां भूमिका निभाती है केपसाइसीन एक काड़गार anti-cancer के रूप में काम कर सकता है यह सिर्फ cancer से बचाने में कुछ हद तक मदद कर सकता है कैंसर की रोक्ताम के लिए डॉक्टर द्वाडा दिया गया treatment ही फायदे मन्द होगा तवचा के लिए भी हरी मर्च के फायदे कई हैं हरी मर्च विटामिन C जैसे इंटी ऑक्सिदेंट से भरपूर होता है जिसे त्वच्रा के स्वास्त के लिए खास पोशक तत्तो माना जाता है विटामिन C त्वच्रा में कॉलेजन को बढ़ाने का काम करता है विटामिन C कपड़ योग त्वच्रा को चमकाने, इंटी इजिंग और सूरज की हानिकारी कीर्णों से बचाओ वाले कॉस्मेटिक उत्पादों में भी किया जाता है सेहत और त्वच्रा के साथ ही हरी मिर्च का उपयोग बालों के विकास में भी फायदे मंद हो सकता है इसमें पाया जाने वाला कैपसाइसीन कंपाउंच गंजेपन की समस्या को दूर करने और बालों की ग्रोथ को बठाने में फायदे मंद होता है लेकिन ध्यान रहे जिन्हें ज़्यादा तीखा पसंद नहीं और जो ज़्यादा समवेदन शील होते हैं यानि सेंस्टिव होते उनके लिए हरी मिर्च का अधिक सेवन नुकसान दायक हो सकता है हरी मिर्च की अधिक मात्रा की कारण टॉक्सिक की समस्या हो सकती है कुछ हरी मिर्च बहुत ज़्यादा तीखी होती है जो मूँ में अधिक चलन पैदा कर सकती है आज के वीडियो में बस इतना ही फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ और हम आशा करते हैं कि हरी मिर्ट से संबंधित हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आप किसी विशेपर हमसे कुछ और पूछना चाहते हैं तो हमें आपकी सवालों के जवाब देने में खुशी होगी आप हमें अपने सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं धन्यवाद